मेरे प्यारे विद्यार्थियों और उन सभी लोगों को जो इस वीडियो को देख रहे हैं, मेरी तरफ से नमस्कार। इस टाइम स्पीड डिस्टेंस की क्लास में हम लोग जो क्वेश्चन करने वाले हैं, BOAT AND STREAM के वो क्वेश्चन जिनमें रिलेटिव स्पीड से रिलेट करके क्वेश्चन का आंसर निकाला जाता है। और ये जो रिलेटिव स्पीड होती है उसके बारे में हम लोगों ने पहले ही डिस्कस किया था जब टाइम स्पीड डिस्टेंस की शुरू की जो वीडियो बनाई है उसमें रिलेटिव स्पीड सेम डायरेक्शन में क्या होता है और अपोजिट डायरेक्शन में रिलेटिव स्पीड क्या होता है उस पर डिस्कस किया हुआ है। हम ये कह सकते हैं कि जो पहली क्लास है उसी में हम लोगों ने डिस्कस किया था कि अपोजिट डायरेक्शन में वहां पर बात की जाती थी ट्रेन, दो ट्रेनें हैं उन दोनों में स्पीड है तो वहां पर रिलेटिव स्पीड सेम डायरेक्शन में क्या होगा और अपोजिट डायरेक्शन में क्या होगा। लेकिन अगर हम बात करें यहाँ पर BOAT AND STREAM के जो क्वेश्चन है इनमें अगर हम बात करें सेम डायरेक्शन या अपोजिट डायरेक्शन तो क्या ये अलग होगा उससे? नहीं, अलग नहीं होगा। लेकिन यहां पर स्ट्रीम का जो स्पीड है वो इफेक्ट करेगा, किस केस में करेगा किस केस में नहीं करेगा, या उसका कोई इफेक्ट ही नहीं पड़ेगा रिलेटिव स्पीड के पार्ट पर अपोजिट डायरेक्शन में या सेम डायरेक्शन में। इस पॉइंट को डिस्कस करेंगे समझते हुए आगे जो क्वेश्चन है उन क्वेश्चंस को आ, किस तरीके से सॉल्व किया जाए आज की क्लास में वो सीखेंगे, समझेंगे, ताकि आगे के जो क्वेश्चन आपके एग्जाम में आते हैं या किसी बुक में अगर आप सॉल्व करते हैं तो वहां पर आपको कोई प्रॉब्लम न आए। तो जैसे आपकी स्क्रीन पर दिखाई दे रहा है फर्स्ट क्वेश्चन, और ये फर्स्ट क्वेश्चन आपका क्या है? क्वेश्चन है the distance between A and B is 174 kilometre. Two boats start moving towards each other at the same time at point A and B respectively, one in upstream and other in downstream. If their speed in still water is 9.6 km per hour and 19.4 km per hour respectively, then in how much time they will meet? अब ये जो क्वेश्चन है इसका हिंदी में एक बार बताते रहें क्या क्वेश्चन में बोला गया है। दो स्थान ए तथा बी के बीच की दूरी 174 किलोमीटर है। दो नावें ए तथा बी से एक दूसरे की तरफ एक ही समय पर चलना प्रारंभ करती है, जिनमें से एक अप स्ट्रीम में और दूसरी डाउन स्ट्रीम में, मतलब एक धारा के साथ चलती है धारा की दिशा में और एक धारा के विपरीत दिशा में। अगर उनकी गति क्रमशः अगर उनकी गति क्रमशः 9.6 kilometre per hours and 19.4 kilometre per hours शांत जल में है तो ज्ञात करो कितने समय के बाद वे मिलेंगे।
उनकी गति भी बताई गई है, लेकिन वो अप स्ट्रीम में स्पीड और डाउन स्ट्रीम में जो स्पीड है वो ना बता करके आपको बताया गया है कि शांत जल में दोनों की गति कितनी कितनी है और वो अप स्ट्रीम और डाउन स्ट्रीम में चल रही हैं, तो वो आपको स्ट्रीम के स्पीड के अकॉर्डिंग आप बता सकते हैं। डाउन स्ट्रीम मतलब जो बोट का स्पीड होगा प्लस स्ट्रीम, और अप स्ट्रीम में बोट माइनस स्ट्रीम, एकदम बेसिक पॉइंट है। अच्छा, दूसरा पॉइंट यहां पर जो यूज होगा वो रिलेटिव स्पीड का पार्ट होगा, और जो रिलेटिव स्पीड का पार्ट होगा इसमें हम लोग आ, बहुत पहले ही ये रिलेटिव स्पीड पर जो क्वेश्चन थे वो पढ़ चुके हैं, लेकिन वो BOAT AND STREAM का नहीं था। चाहे BOAT STREAM का हो या किसी भी पार्ट का, अगर आप रिलेटिव स्पीड की बात करते हैं ना, चाहे ट्रेन पर हो चाहे बोट पर, रिलेटिव स्पीड अगर हम बात करते हैं अपोजिट डायरेक्शन, तो हमें पता है कि दोनों स्पीड का सम, और अगर हम बात करते हैं सेम डायरेक्शन तो सेम डायरेक्शन में दोनों स्पीड का डिफरेंस, यानी जो स्पीड ज्यादा होगी उसमें से कम वाले स्पीड माइनस करके जो रिजल्ट आएगा वो रिलेटिव होगा सेम डायरेक्शन में, और अपोजिट डायरेक्शन में दोनों स्पीड को ऐड करने पर आपका रिलेटिव स्पीड आएगा। रिलेटिव स्पीड अब आ जाएगा तो उसके बाद जो क्वेश्चन में दिया गया उसमें क्वेश्चन में दी गई इंफॉर्मेशन के अकॉर्डिंग आगे आपको बढ़ना है। तो रिलेटिव स्पीड मैंने पहले ही बता दिया, क्योंकि आगे जो क्वेश्चन आप करने वाले हैं, जो भी क्वेश्चन पांच छह क्वेश्चन आज की क्लास में करेंगे, तो उन सारे क्वेश्चंस में रिलेटिव स्पीड का किस तरीके से यूज हो रहा है वो आपको समझना है, और कैसे समझना है, किस तरीके के क्वेश्चन है, उसके लिए आपको वीडियो देखना है अंत तक। तो चलिए पहला क्वेश्चन आपका जो है ना, इसमें बोला गया है कि एक आ, एक पहले तो बोला गया ए और बी दो प्लेस हैं, इनके बीच का डिस्टेंस 174 किलोमीटर है। ए और बी दो प्लेस है जिनके बीच का दूरी 174 किलोमीटर है, 174 किलोमीटर है। किसके बीच का दूरी? ए और बी के बीच का दूरी। दो प्लेस हैं ए और बी, इनके बीच का डिस्टेंस 174 किलोमीटर है। दो नावें चलना प्रारंभ करती है, एक ए से बी की तरफ और दूसरी बी से ए की तरफ। एक अप स्ट्रीम में है, एक डाउन स्ट्रीम में। ए से बी की तरफ जो जा रही है, हमने कहा कि ये अप स्ट्रीम में जा रही है, और एक डाउन स्ट्रीम में चल के आ रही है बी से ए की तरफ। एक अप स्ट्रीम में जा रही है, और इस नाव की जो शांत जल में गति है वो कितना दी गई है आपको क्वेश्चन में, 9.6 किलोमीटर पर आवर। जो बोट, जो नाव ए से बी के लिए चलना प्रारंभ करती है 9.6 किलोमीटर पर आवर, ए से बी के लिए चलना प्रारंभ करती है 9.6 किलोमीटर पर आवर से अप स्ट्रीम के डायरेक्शन में। आ, जिस टाइम पर यह नाव चलना प्रारंभ करती है ना, उसी टाइम पर दूसरी नाव चलना प्रारंभ करती है सेम टाइम पर बी से ए के लिए, और उसकी स्पीड भी बताया गया है। जिस टाइम पर ये ए से बी के लिए चलने वाली नाव 9.6 किलोमीटर पर आवर की स्पीड से बी के लिए चलना प्रारंभ करती है, उसी समय पर एक दूसरी नाव बी से ए के लिए चलना प्रारंभ करती है जिसकी स्पीड दी गई है 19.4 किलोमीटर पर आवर। एक नाव ए से बी के लिए चलना प्रारंभ करती है 9.6 किलोमीटर पर आवर की गति से, जिस समय पर उसी समय पर दूसरी नाव 19.4 किलोमीटर पर आवर की गति से बी से ए के लिए चलना प्रारंभ करती है। बोला गया है कि कितने समय पर ये दोनों मिलेंगी, ये मतलब कितने समय बाद ये दोनों मिलेंगी, कितने समय बाद ये दोनों मिलेंगी। तो आप यहां पर रिलेटिव स्पीड की तो बात करेंगे, जो नाव इधर से चल रही थी और जो नाव इधर से चल रही थी, अगर देखें तो इधर से ये कुछ डिस्टेंस कवर करेगी और इधर से ये कुछ डिस्टेंस कवर करेगी। मैं कहता हूं इधर से ये 10 किलोमीटर कवर करती है और इधर से ये 5 किलोमीटर कवर करती है, यानी दोनों मिलकर के एक घंटे में कितना कवर कर लेंगी। अगर मैं एग्जांपल के तौर पर मानता हूं कि ये एक घंटे में 10 किलोमीटर चलती है और ये एक घंटे में 5 किलोमीटर डिस्टेंस ट्रेवल करती है, तो एक घंटे में इनके बीच का डिस्टेंस कितना कम हो जाएगा, तो 5 इधर से कम होगा, 10 इधर से कम होगा। अगर मैं कहता कि ये एक घंटे में 9.6 किलोमीटर डिस्टेंस कवर करती है और ये एक घंटे में 19.4 किलोमीटर डिस्टेंस कवर करती है, तो एक घंटे में ये कितना डिस्टेंस कवर किया, 9.6 कम किया इसके बीच का डिस्टेंस, और इधर से 19.4 कम हो गया। लेकिन यहां पर हम बात ट्रेन की नहीं कर रहे हैं, यहां पर हम बात कर रहे हैं बो, आ, बोट की, और बोट है और आपको बताया भी गया है कि आ, एक तो पहला तो बोट है, दूसरा अप स्ट्रीम और डाउन स्ट्रीम की बात की गई है। तो अप स्ट्रीम और डाउन स्ट्रीम की बात तभी की जाएगी जब आपको पता है कि डाउन स्ट्रीम धारा की दिशा में, अप स्ट्रीम धारा के विपरीत दिशा में, यानी कि धारा की कुछ न कुछ गति होगी। अब वो है धारा की गति या नहीं है हमें तो नहीं पता, लेकिन दिया तो नहीं गया कि नहीं है ही है या नहीं है, लेकिन अप स्ट्रीम और डाउन स्ट्रीम की बात की जा रही है तो हम कहेंगे कि धारा की गति कुछ न कुछ होगी। अब कुछ न कुछ अगर धारा की गति होगी तो हम कहेंगे कि जो नाव ए से बी के लिए चल रही थी, अप स्ट्रीम में चल रही थी, तो अगर धारा की गति हमने कहा कि जो धारा थी, स्ट्रीम था, उसका गति कुछ रहा होगा, नहीं दिया है, हमने कहा एक्स किलोमीटर पर आवर से। अगर धारा की गति एक्स किलोमीटर पर आवर है तो जो नाव ए से बी के लिए जा रही थी अप स्ट्रीम में, मैंने कहा अप स्ट्रीम में जा रही थी, इसकी शांत जल में 9.6 किलोमीटर पर आवर स्पीड है और स्ट्रीम का स्पीड x है, तो अप स्ट्रीम में स्पीड क्या होगा, बोट माइनस स्ट्रीम, यानी कि यहां पर लिखा जा सकता है 9.6 माइनस एक्स, ये स्पीड होगी इसका अप स्ट्रीम के डायरेक्शन में। दूसरी नाव जो बी से ए के लिए आ रही थी, अगर उसका स्पीड शांत जल में 19.4 किलोमीटर पर आवर है, तो उस नाव का अगर उसका स्पीड 19.4 किलोमीटर पर आवर है शांत जल में, तो वो अगर डाउन स्ट्रीम में चल के आ रही है बी से ए के लिए, तो स्पीड क्या होगी, बोट प्लस स्ट्रीम, यानी 19.4, 19.4 प्लस एक्स, ये हो गया इसका स्पीड जिस स्पीड से ये इधर की तरफ आ रही है, और ये हो गया ए से बी के तरफ जाने वाली बोट का स्पीड 9.6 माइनस एक्स।
अब ये दोनों मिलेंगी तो कितने समय बाद मिलेंगी? जब ये चली थी तभी ये चली थी, यानी टाइम निकालना है कितने समय बाद मिलेगी, तो हम कहेंगे कि इनके बीच का distance 174 divided by divided by relative speed आएगा, अपोजिट डायरेक्शन में रिलेटिव स्पीड होता है दोनों स्पीड का सम। और जब दोनों स्पीड का सम करेंगे तो आप यहाँ देख सकते हैं कि दोनों स्पीड का सम होगा, इन दोनों स्पीड का सम अपोजिट डायरेक्शन है, तो हम कहेंगे 9.6 माइनस एक्स प्लस 19.4 प्लस एक्स, और ये x plus minus cancel, और ये ऐड होकर के कितना रिजल्ट आया, तो कह सकते हैं 9.6 प्लस 19.4 29 kilometre per hour. Relative speed आ गया 29 किलोमीटर पर आवर्स, यानी इनके बीच का जो डिस्टेंस है 174, अ, 174 किलोमीटर, वो किस स्पीड से कवर किया गया, रिलेटिव स्पीड, और वो रिलेटिव स्पीड कितना थी 29, और अगर हम इससे डिवाइड करते हैं तो कितना आंसर आ गया, 6 घंटे। बहुत बेसिक क्वेश्चन है, लेकिन बस एक पॉइंट ध्यान रखना है कि रिलेटिव स्पीड अपोजिट डायरेक्शन में अगर बात करें तो अगर धारा में प्रवाह भी है तो एक में प्लस होगा दूसरे में माइनस होगा, तो उसका कोई इफेक्ट नहीं पड़ेगा, कंडीशन सेम टाइम पर चलती है। अगर सेम टाइम पर नहीं चलेंगी तो उसमें हो सकता है कि आपको प्रॉब्लम आए, वो अगले क्वेश्चन में आप समझ लेंगे। तो इस क्वेश्चन का आंसर छह घंटे टोटल टाइम लगेगा, जब वो चलेंगी उसके छह घंटे बाद वो रा-, रास्ते में कहीं पर मिलेंगी एक दूसरे से। तो अगले क्वेश्चन पे चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका है, ये तो सेम टाइम की बात कर रहे थे, अब डिफरेंट टाइम पर ट्रेनें चलना प्रारंभ करती हैं, जैसे ट्रेनें नहीं बोट। नेक्स्ट क्वेश्चन ये आपका, the distance between A and B is 211 kilometre. One boat start moving from point A towards B in downstream at 7:45 AM. After 1 hour, another boat start from the point B towards A at twelve point, uh, 12:45 PM. Both, uh, both boats will meet at 12:45 PM. Both boats will meet. If the speed of boat first and second is 26 kilometer per hour and 18 kilometer per hour respectively in still water, शांत जल में in still water, then find the speed of current. धारा की गति ज्ञात करो। बोला गया है कि दो स्थान ए और बी के बीच का दूरी 211 किलोमीटर है। एक नाव ए से बी के लिए सात बजकर पैंतालीस मिनट पर धारा की दिशा में चलना प्रारंभ करती है। उसके एक घंटे बाद दूसरी नाव बी से ए के लिए धारा की विपरीत दिशा में चलना प्रारंभ करती है।
और वो दोनों नावें बारह बजकर पैंतालीस पीएम पर रास्ते में मिलती हैं। अगर पहली नाव की गति 26 किलोमीटर प्रति घंटा और दूसरी, सॉरी, अगर पहली नाव की शांत जल में गति 26 किलोमीटर प्रति घंटा है और दूसरी नाव की शांत जल में गति 18 किलोमीटर प्रति घंटा है, तो ज्ञात करो धारा की गति कितनी थी। तो ज्ञात करो धारा की गति कितनी थी। अच्छा, अब अगर इस क्वेश्चन में देखें तो पिछले क्वेश्चन से थोड़ा सा अलग है। थोड़ा सा अलग क्या है कि लास्ट क्वेश्चन जो पिछला किया था उसमें तो डिस्कस किया था कि सेम टाइम पर चलना प्रारंभ करती हैं। अब ये क्वेश्चन है कि डिफरेंट टाइम पर चलना प्रारंभ करती हैं, और ये पॉइंट हमें पहले देख चुके हैं, हमने पढ़ाया है आपको, वीडियो जो बनाई है टाइम स्पीड डिस्टेंस के पहले की, उसमें बताया कि जब डिफरेंट टाइम पर चलना प्रारंभ करे अपोजिट डायरेक्शन से दो ऑब्जेक्ट, तो जो ऑब्जेक्ट पहले चलता है उसे तब तक पहले चला लेंगे जब तक दूसरा ऑब्जेक्ट चलना प्रारंभ न कर दे, उसके बाद दोनों मिलकर के बाकी डिस्टेंस कवर करते हैं। तो देखिए आपको करना क्या है इस क्वेश्चन में, दिया क्या गया है, दो प्लेस हैं ए और बी जिनके बीच का डिस्टेंस, एक प्लेस ए दूसरा प्लेस बी, इनके बीच का डिस्टेंस आपको दिया गया है 211 किलोमीटर। दो प्लेस हैं ए और बी जिनके बीच का डिस्टेंस दिया गया है 211 किलोमीटर। और आपसे यह बोला गया है कि एक जो नाव है वो ए से बी चलती है डाउन स्ट्रीम में 745 पे, एक नाव ए से बी चलती है, ए से बी के लिए चलती है 745 एएम पर, 745 एएम पर बी के लिए, उसके एक घंटे बाद दूसरी नाव बी से ए के लिए चलती है। अच्छा, जो ए से बी के लिए नाव चलती है 745 पे, वो किस स्पीड से चल रही है, तो वो बताया गया कि उसकी स्पीड होगी, जो पहली नाव डाउन स्ट्रीम में जा रही थी उसकी स्पीड कितना है 26 किलोमीटर पर आवर्स। ए से बी के लिए जो नाव जा रही थी वो कितनी स्पीड से जा रही थी, 26 किलोमीटर पर आवर्स, और वो डाउन स्ट्रीम में जा रही थी। अच्छा, डाउन स्ट्रीम में जाएगी तो जो इसकी स्पीड होगी वो कितना होगी, तो हम कह सकते हैं 26 प्लस स्ट्रीम का स्पीड। और अगर मैं स्ट्रीम का स्पीड में मान के चलूं कि चलो स्ट्रीम का स्पीड पता नहीं है, पता करना है एक्स है, तो मैं कहूंगा कि ये किस स्पीड से जा रही होगी, 7:45 पर ये चलती है, इसकी स्पीड थी 26 किलोमीटर प्रति घंटा, वो आपको एक क्वेश्चन में इंफॉर्मेशन दी गई है। और अगर वो 7:45 पर चलना प्रारंभ करती है 26 किलोमीटर प्रति घंटे की गति से, किस डायरेक्शन में, डाउन स्ट्रीम में जा रही है, तो उसकी स्पीड क्या होगी जब डाउन स्ट्रीम में जाएगी, तो शांत जल में गति थी 26 और स्ट्रीम का स्पीड x माना, यानी 26 प्लस x की स्पीड से जाएगी।
सात पैंतालीस पे चली थी। दूसरी नाव जो चली थी वो कब चली थी? उसके एक घंटे बाद। एक घंटे बाद चली, यानी कि हम कह सकते हैं ये 7:45 पर चली है, तो ये वाली नाव 8:45 एम पर चली होगी। अच्छा, अगर ये 8:45 एम पर चली होगी तो ये नाव इस नाव के कितने समय बाद चली है? एक घंटे बाद। जब ये एक घंटे बाद चली है, हम लोग डिस्कस कर चुके हैं कि जब भी अगर दो ऑब्जेक्ट एक दूसरे की तरफ चलना प्रारंभ करते हैं तो हमें क्या करना होता है कि अगर वो सेम टाइम पर है तो डायरेक्टली डिस्टेंस को रिलेटिव स्पीड से डिवाइड करते हैं तो टाइम निकल आता है कितने समय बाद मिलेगी। लेकिन अगर वो दोनों, जैसे हमने कहा कि टाइम निकालना हो तो हम यही तो करते हैं डिस्टेंस अपान रिलेटिव स्पीड, लेकिन कब ये डायरेक्टली अप्लाई करते हैं? जब दोनों ऑब्जेक्ट में स्पीड जो है, दोनों ऑब्जेक्ट एक दूसरे की तरफ चलना प्रारंभ करते हैं सेम टाइम पर। अगर डिफरेंट टाइम पर चलना प्रारंभ करते हैं तो उस केस में हम लोगों ने डिस्कस किया था कि जो ऑब्जेक्ट पहले चलता है उसे पहले तब तक चला लेंगे अकेले जब तक कि दूसरा ऑब्जेक्ट चलना प्रारंभ न करे। यहां पर पहली नाव जो 7:45 पर चली थी उसे तब तक चलाएंगे जब तक दूसरी नाव चलना प्रारंभ न कर दे। तो पहली नाव 7:45 पे चली थी और दूसरी नाव 8:45 पर चली थी, यानी 7:45, 8:45 एक घंटे बाद, तो ये एक घंटे तक चलेगी। एक घंटे में ये कुछ डिस्टेंस कवर करेगी, एक घंटे में ये कुछ डिस्टेंस कवर करेगी तो टाइम क्या हो जाएगा 8:45। और जैसे ही 8:45 हुआ और ये भी 8:45, यानी ये अब इसके बाद देखें तो ये ट्रेन, ये जो बोट है, ट्रेन की बात नहीं कर रहे हैं, बोट है, ये 8:45 पर इधर से डिस्टेंस कवर कर रही है, दूसरी जो बोट है वो इधर से 8:45 के बाद जो डिस्टेंस कवर कर रही है रास्ते में ये मिल रही है। यानी 8:45 पर ये जहां से चली थी तो 8:45 पर हमने क्या किया, एक घंटे चला लिया। अब जहां पर भी होगी 8:45 पर वहां से आगे का डिस्टेंस कवर किया। अब यहां पर तो बात आ गई कि 8:45 के बाद का ये डिस्टेंस और 8:45 के बाद ये जो डिस्टेंस आपका है वो किस स्पीड से कवर किया जाएगा, तो ये डिस्टेंस कवर किया जाएगा रिलेटिव स्पीड से। और रिलेटिव स्पीड क्या होगी अपोजिट डायरेक्शन में, तो अपोजिट डायरेक्शन में दोनों स्पीड का सम, दोनों स्पीड का सम होगा। इधर वाली का रिलेटिव स्पीड कितना था, तो हमें पता है कि ये 18 किलोमीटर प्रति घंटे की गति से आ रही थी और ये अप स्ट्रीम में चल रही थी, तो स्ट्रीम का स्पीड अगर x है तो 18 माइनस एक्स। अच्छा, रिलेटिव स्पीड कितना आएगा, तो हम कह सकते हैं इधर वाली का स्पीड है 26 प्लस एक्स, इधर वाली का स्पीड है 26 प्लस एक्स और उधर वाली का स्पीड है 18 माइनस एक्स। दोनों स्पीड को जोड़ा, minus minus plus, minus plus cancel, 26 plus 18, यानी रिलेटिव स्पीड क्या आएगी यहां पर, तो रिलेटिव स्पीड आ गई यहां पर, जो रिलेटिव स्पीड आ गई कितना आ गई, 44 kilometre per hour. तो यहाँ पर जो रिलेटिव स्पीड आ गई वो 44 किलोमीटर पर आवर है, यानी ये दोनों हर घंटे में कितना डिस्टेंस कवर करेंगी, 44 किलोमीटर। अच्छा, अगर रिलेटिव स्पीड पता चल गई और कितने समय बाद ये मिली हैं ये भी हमें पता है, क्योंकि 8:45 पर चली हैं और मिलने का टाइम आपको बताया गया था क्वेश्चन में कि 12:45 पर रास्ते में मिलते हैं, तो हम कह सकते हैं ये कितने समय के बाद मिली हैं, 8:45 से 12:45, आठ, आठ पैंतालीस से बारह पैंतालीस, तो आप कैलकुलेट करके देख लेना 4 घंटे आ रहा है। अगर ये 4 घंटे के बाद मिली हैं और हर घंटे में ये आपस में जो बीच की डिस्टेंस है 44 की स्पीड से कम करेंगी और 4 घंटे में मिलेंगी, यानी 44 इंटू फोर आपका कितना इनके बीच का डिस्टेंस आ गया, तो वो डिस्टेंस आ गया 44 इंटू फोर one kilometre. तो जो आपका इस पॉइंट से और इस प्लेस से के बीच में डिस्टेंस जो है वो कितना है हमें पता चल गया 176 किलोमीटर है। टोटल डिस्टेंस कितना था 211 किलोमीटर। इसमें से ये जो डिस्टेंस है 8:45 के बाद इनके बीच में जो डिस्टेंस बचा था वो 176 था, तो इससे पहले कितना डिस्टेंस इसने जो अकेले कवर किया है 8:45 से पहले, ये वाला जो डिस्टेंस है एक घंटे में कवर किया है, तो कितना डिस्टेंस कवर किया है, तो हम कह सकते हैं कि एक घंटे में ये कितना कवर करेगी, तो 26 प्लस एक्स डिस्टेंस बराबर स्पीड इंटू टाइम, एक घंटे इंटू वन, स्पीड जिस स्पीड से कवर करेगी, टाइम एक घंटे, अगर दो घंटे होता तो इंटू टू, फिलहाल एक घंटे था into one is equal to कितना डिस्टेंस आया, तो डिस्टेंस आपका कितना आया, टोटल 211 किलोमीटर है। इसके बाद इतना डिस्टेंस कवर करने के बाद जो डिस्टेंस था वो 176 है, तो ये डिस्टेंस कितना था 211 माइनस 176, 211 माइनस 176 जो कितना आ रहा है 35। 211 माइनस 176 कितना आ रहा है 35, ट्वेंटी फोर, थर्टी फोर, ठीक है 35, यानी कि 20, ये वन का तो कोई मतलब ही नहीं है, मल्टीप्लाई करो या ना, 26 plus x is equal to thirty five, then x will be, then x will be 9, यानी हम कह सकते हैं कि जो धारा की गति थी ना वो कितना थी 9 किलोमीटर पर आवर्स। तो यहाँ से आपका रिजल्ट निकल के आया कि जो धारा की गति थी वो कितना थी 9 किलोमीटर पर आवर्स। ये मैं पूरा फिगर बना बना के समझाता हूँ ताकि, ताकि आपको सारे जो कंसेप्ट है समझ में आए कि किस तरीके से हो रहा है। बाकी जब आप क्वेश्चन करने बैठते हैं और आपने प्रैक्टिस किया है और आपको समझ है इस तरीके के क्वेश्चन की, तो पूरा फिगर बनाने की जरूरत नहीं होती है, फिगर माइंड में भी बन जाता है और कैलकुलेशन करके हम रिजल्ट पर जाते हैं। तो चलिए अगले क्वेश्चन पे चलते हैं। थोड़ा सा डिफरेंट तरीके का वो अगला क्वेश्चन दिखेगा, बट आपको थोड़ा सा ठीक से समझना है और क्वेश्चन का आंसर निकल आएगा। तो ये क्वेश्चन ऐसा है, थोड़ा सा बेकार तरीके का दिखता है, थोड़ा बड़ा दिखता है या घुमा के दिखता है, इसलिए मैंने इस पर एक क्वेश्चन की जगह दो से तीन क्वेश्चन रखे हैं ताकि एकदम आपको क्लियर हो जाए। क्वेश्चन है, Maria was travelling in her boat when the wind blew her hat off and the hat started floating back downstream. The boat continued to travel upstream for 15 more minutes before Maria realized that her hat had fallen off and turned back downstream. She caught off with that as soon as it reached the starting point. Find the speed of river if Maria's hat flew off exactly 4 kilometer from where she started. अच्छा, इसका हिंदी में मतलब क्या है? हिंदी में मतलब है मारिया अपनी नाव से यात्रा कर रही थी और वह अपनी नाव से यात्रा कर रही थी अपस्ट्रीम के डायरेक्शन में। उसका कुछ दूरी यात्रा तय करने के बाद जो हैट थी हवा के कारण उड़ गई और उड़ने के बाद उसे तुरंत पता ना चल करके जब उसकी हैट उड़ गई उसके 15 मिनट बाद उसे पता चला कि उसकी हैट उड़ गई है, यानी पानी में गिर गई है। तो मारिया को जब यह पता चला तो वो उसके बाद कितने समय के बाद उड़ने के 15 मिनट तक वो सीधा आगे कंटिन्यू चलती रही, लेकिन उड़ने के 15 मिनट के बाद जब उसे पता चला तो वो तुरंत रिटर्न हुई अपनी हैट को लाने के लिए, हैट को प्राप्त करने के लिए। और रिटर्न होने के बाद वो हैट की तरफ मूव करती है और वो हैट उसे कब मिलती है? वो हैट जहां से वो चली थी, जैसे ही वो हैट उस स्टार्टिंग पॉइंट पर पहुंची जहां से वो चली थी, वैसे ही मारिया उस हैट के पास पहुंच जाती है, यानी हैट उसको मिल जाती है। और यह भी बताया गया कि मारिया क्या जो हैट है वो जहां से वो चली थी उससे एग्जैक्टली 4 किलोमीटर दूरी पर थी। 4 किलोमीटर दूरी पर, यानी जहां से स्टार्ट किया था वहां से 4 किलोमीटर की दूरी पर उसका हैट उड़ गया था। तो अब आपको बताना है कि स्ट्रीम का स्पीड कितना होगा, कि स्ट्रीम का स्पीड कितना होगा। तो चलिए इस क्वेश्चन को देखते हैं। क्वेश्चन क्या है? इस क्वेश्चन को अगर ध्यान से करें, ठीक से समझ के करें तो कोई टफ क्वेश्चन नहीं है। वैसे आंसर निकालने के लिए तो मैं तो आपको एक इस तरीके के क्वेश्चन रट्टा मारना हो तो सीधा सीधा आंसर आता है कि जब भी अगर ऐसा क्वेश्चन आता है स्ट्रीम का स्पीड निकालना हो, अगर जब भी ऐसा क्वेश्चन आता है स्ट्रीम का स्पीड निकालना हो तो आप डायरेक्टली कर सकते हैं। डायरेक्टली क्या कर सकते हैं कि डायरेक्टली आप करेंगे क्या कि स्ट्रीम का स्पीड, मैं डायरेक्टली स्ट्रीम का स्पीड निकालने के लिए इस तरीके के क्वेश्चन के लिए बता दे रहा हूं सीधा सीधा आंसर।
आपको जितना डिस्टेंस एग्जैक्टली जितने डिस्टेंस के बाद टोपी उड़ी थी उसकी वो डिस्टेंस को डिवाइड कर देंगे। डिवाइड किससे करेंगे? जितने समय बाद उसे पता चला था उसके डबल टाइम से, यानी 15 मिनट बाद पता चला था तो 15 का डबल 30 मिनट है तो इसको आवर्स में कन्वर्ट करेंगे ऊपर 60, यानी हम कह सकते हैं 8 किलोमीटर पर आवर्स। तो रट्टा मारने के लिए मैं सीधा बता दूँ कि आपको स्ट्रीम का स्पीड बताना है। स्ट्रीम का स्पीड डायरेक्टली आपका आ जाता है, किस कैसे आता है, तो कितने जहाँ से उसने स्टार्ट किया था उससे कितना दूरी पर वो हैट उड़ी थी, तो बोला गया 4 किलोमीटर, वो डिस्टेंस डिवाइडेड बाय जितने समय बाद उसे रियलाइज हुआ कि उसकी हैट उड़ गई है, वो डायरेक्टली उस टाइम का डबल से डिवाइड करना, यानी 15 है तो 30 से डिवाइड करेंगे, ये किलोमीटर है ये मिनट है तो आवर्स में कन्वर्ट करने के लिए 60 से डिवाइड करेंगे तो ये ऊपर जाएगा, तो आंसर हो जाएगा 8 किलोमीटर पर आवर्स। तो ये जो क्वेश्चन है इसका आंसर मैं कहूं कि आंसर कितना आएगा, तो मैं कहूँगा 8 किलोमीटर पर आवर, तो सीधा सीधा आंसर आ जाएगा। लेकिन अगर आपसे इसको समझ के करना, करने के लिए बोला जाए तो मैं एक बार आपको डिटेल्स समझा दे रहा हूँ, इसलिए क्योंकि क्वेश्चन में जो इंफॉर्मेशन दी गई एग्जैक्टली सेम इंफॉर्मेशन अगर आपको इस तरीके के क्वेश्चन एग्जैक्टली आता है तब तो आपका आंसर आएगा, लेकिन अगर क्वेश्चन घुमा दिया गया और आपको नहीं पता है तो वहाँ पर प्रॉब्लम हो सकती है। तो जब अगर ऐसा क्वेश्चन है जो रट्टा मार दिख रहा है तो आप सीधा सीधा डिस्टेंस, जितने डिस्टेंस के बाद उड़ी थी उसको डिवाइड करेंगे, जितने समय बाद रियलाइज हुआ उसके डबल टाइम से डिवाइड करके आपका सीधा आंसर आ जाएगा स्ट्रीम का स्पीड। तो चलिए देखते हैं इस क्वेश्चन में क्या है, किस तरीके की कंडीशन है, पूरा डिटेल से समझते हुए। अच्छा, इस क्वेश्चन में अगर आप देखो तो बोला गया है कि मारिया किसी किसी स्थान से चलना प्रारंभ करती है, ये स्टार्टिंग पॉइंट है उसका हमने लिया, स्टार्टिंग पॉइंट है, इस स्टार्टिंग पॉइंट से वो चलना स्टार्ट करती है और कितने समय बाद उसे रियलाइज होता है, सॉरी वो चलना प्रारंभ करती है और कुछ डिस्टेंस चलती है। अब कुछ डिस्टेंस चलने के बाद उसकी हैट उड़ जाती है और जब उसकी हैट उड़ गई कुछ डिस्टेंस चलने के बाद तो उसे तुरंत पता नहीं चला और तुरंत पता नहीं चला और ये बोला गया ध्यान रखना कि किस डायरेक्शन में जा रही है, डाउन स्ट्रीम या अप स्ट्रीम में, आ, कि वो अप स्ट्रीम में जा रही थी क्योंकि hat off and the hat started floating back down stream, यानी कि वो जा रही थी अप स्ट्रीम में तभी तो बैक की तरफ डाउन स्ट्रीम की बात की गई है। तो ध्यान रखना इस पॉइंट का कि इधर की तरफ आपका क्या है, ये जो डायरेक्शन है ये कौन सा डायरेक्शन है, अप स्ट्रीम का। और हैट उड़ने के बाद स्टार्टिंग पॉइंट पर मिली है, यानी पानी के साथ ही तो बहेगी, तो पानी के साथ बहेगी मतलब पानी इधर की तरफ आ रहा है और नाव अगर जा रही है इधर की तरफ, पानी इधर आ रहा है, नाव उधर जा रही है, इसका मतलब अप स्ट्रीम में जा रही है। यह भी समझने के लिए कि अप स्ट्रीम इधर है और इधर आपका क्या है, डाउन स्ट्रीम, इधर आपका डाउन स्ट्रीम है इस क्वेश्चन में के अकॉर्डिंग दी गई इंफॉर्मेशन के अकॉर्डिंग, और इधर आपका अप स्ट्रीम है। उसका जो नाव, नाव था, नाव पर वो चल रही थी, उसकी हैट जब उड़ गई उसको तुरंत पता नहीं चला, उसके 15 मिनट बाद पता चला है। तो 15 मिनट तक जब तक उसे पता नहीं चला वो अपनी नाव को चलाती रही, किस डायरेक्शन में, अप स्ट्रीम में, कितने समय तक, 15 मिनट तक। तो 15 मिनट तक अगर वो चलाती रही नाव को अप स्ट्रीम के डायरेक्शन में, तो 15 मिनट में कितना डिस्टेंस कवर करेगी। तो हम कहते हैं कि बोट का स्पीड क्या था, इस क्वेश्चन में दिया गया है नहीं, तो हमने कहा एक्स किलोमीटर पर आवर्स। स्ट्रीम का स्पीड क्या था, दिया गया है क्या, नहीं, तो हम कहेंगे कि वाई किलोमीटर पर आवर्स। तो हम कह सकते हैं कि 15 मिनट तक अगर वो अप स्ट्रीम में जाएगी तो किस स्पीड से जाएगी, तो वो सॉरी ये किलोमीटर पर आवर्स की जगह, क्योंकि टाइम मिनट में दिया है तो हम कुछ मिनट के अकॉर्डिंग मान सकते हैं। तो अगर बोट का स्पीड एक्स था, स्ट्रीम का स्पीड वाई था, या फिर हम कहते हैं चलो एक्स किलोमीटर पर आवर्स था और ये वाई किलोमीटर पर आवर्स था, यही मान के चलें। किलोमीटर पर आवर्स की जगह हम किलोमीटर पर मिनट मान लेते हैं क्योंकि टाइम मिनट में है, तो मिनट के अकॉर्डिंग करें तो ज्यादा बेहतर रहेगा, हमें कन्वर्ट करने की जरूरत नहीं होगी। अगर किलोमीटर पर आवर्स में मिनट, किलोमीटर पर मिनट में टाइम है, आ, आपका स्पीड है, अगर आपका स्पीड किलोमीटर पर मिनट है तो टाइम मिनट यूज करना होगा। स्ट्रीम का स्पीड भी किलोमीटर पर मिनट है तो मिनट, जो टाइम होगा वो मिनट में यूज करेंगे। आवर्स होता तो हमें पहले उसको आवर्स में कन्वर्ट करना पड़ेगा, किसको, जो टाइम दिया गया, बेसिक पॉइंट। तो हमने क्या किया कि टाइम जो दिया गया मिनट में दिया गया, तो ये हमने क्या किया किलोमीटर पर मिनट लिया, ताकि आपको सीधा डिस्टेंस निकालने के लिए स्पीड इंटू टाइम जो मिनट में है वो चल जाएगा काम। 15 मिनट तक वो नाव से मारिया आगे की तरफ चलती रही, किधर की तरफ, अप स्ट्रीम में। तो किस स्पीड से वो चल रही थी 15 मिनट तक, तो हम कहेंगे बोट माइनस स्ट्रीम, तो वो किस स्पीड से चल रही थी, एक्स माइनस वाई की स्पीड से। कितने मिनट चली है, 15 मिनट, तो कितना डिस्टेंस कवर किया, x minus y speed into time. अब ये यहां पर पहुंच गई, और उस 15 मिनट में जब ये 15 मिनट इधर की तरफ चली तो उस 15 मिनट में जो हैट है वो किधर की तरफ चली है, स्टार्टिंग की पॉइंट की तरफ। वो हैट चल नहीं रही है, हैट बह रही है पानी के साथ, हैट में कोई स्पीड है नहीं। अगर हैट में स्पीड नहीं है तो वो हैट पानी का जो स्पीड होगा उस स्पीड से चल रही है, यानी किस स्पीड से चल रही है, वाई की स्पीड से। और ये 15 मिनट आगे गई तो उसी 15 मिनट के दौरान ये हैट 15 मिनट तक किस स्पीड से स्टार्टिंग पॉइंट की तरफ जा रही है, वाई की स्पीड से, क्योंकि हैट में कोई स्पीड नहीं है तो हैट पानी की स्पीड से ही स्टार्टिंग पॉइंट की तरफ जाएगी। अब आप बताइए कि जब उसे रियलाइज हुआ, जब उसे रियलाइज हुआ तब तक उनके बीच का डिस्टेंस कितना था, तो 15 मिनट तक ये जो डिस्टेंस कवर किया स्पीड इंटू टाइम, और ये 15 मिनट में ये जो डिस्टेंस कवर किया आगे और ये इधर, तो टोटल डिस्टेंस कितना हुआ, तो टोटल डिस्टेंस यहाँ पर हो गया इनके बीच का। जब इसको पता चला तब इनके बीच में कितना डिस्टेंस था, तो आप निकाल सकते हैं ये डिस्टेंस कितना आया यहाँ से यहाँ, दोनों ये डिस्टेंस प्लस ये डिस्टेंस, तो डिस्टेंस आ जाएगा speed into time 15x minus 15y और प्लस ये वाला डिस्टेंस आ जाएगा 15y, तो आपका डिस्टेंस इनके बीच में कितना हुआ, ये y था 15x minus 15y और ये 15y दोनों को जोड़ा तो टोटल डिस्टेंस जब उसे पता चला तो इनके बीच में जो डिस्टेंस था वो कितना था, तो हम कह सकते हैं कि इनके बीच में डिस्टेंस था, ये डिस्टेंस और ये डिस्टेंस ऐड किया, y cancel हो गया तो बचा कितना 15x। यानी जब उसे पता चला उस टाइम पर उस हैट और मारिया जो बोट से थी उसके बीच में कितना दूरी था 15x। अब हम बात करेंगे रिलेटिव स्पीड, और रिलेटिव स्पीड ध्यान रखना, अब यह बोला गया कि जब मारिया को रियलाइज हुआ तो वो अपनी हैट को प्राप्त करने के लिए चल देती है डाउन स्ट्रीम में, और आपका जो हैट था वो तो यहाँ से इधर की तरफ बह गई, और ये इसको कब मिलती है हैट, इसको कब मिलती है स्टार्टिंग पॉइंट पर, जैसे ही हैट पहुँचती है वैसे ही ये भी मारिया भी अपनी बोट से पहुँच जाती है। तो हम ये कहेंगे कि इनके बीच का जो डिस्टेंस था 15x, अगर इस मारिया जो मारिया है मारिया को उसको हैट अगर मिलेगी, हैट उसे प्राप्त होगी कब, जब इनके बीच का डिस्टेंस जीरो हो जाए। तो कितने समय में इनके बीच का डिस्टेंस जीरो होगा, तो आप बता सकते हैं डिस्टेंस 15x, और किस स्पीड से इनके बीच का डिस्टेंस आपका कम होगा, तो हमें पता है कि ये इस डायरेक्शन में चल रही है और ये इस डायरेक्शन में चल रही है, और इस तरह से, और ये जाकर स्टार्टिंग पॉइंट पर मिली है। स्टार्टिंग पॉइंट पर जैसे ये पहुँची वैसे ही ये मारिया स्टार्टिंग पॉइंट पर आ जाती है बोट से। तो अब आप ये बताइए कि इनके बीच का डिस्टेंस 15x है और किस स्पीड से ये बीच का डिस्टेंस कम होगा, रिलेटिव स्पीड से, इसका स्पीड और इसके स्पीड का रिलेटिव स्पीड। तो यहाँ पर हमें पता है कि रिलेटिव स्पीड कितना होगी मारिया की, तो हमें पता है कि x plus Y, क्योंकि मारिया इधर अप स्ट्रीम में जा रही थी, अब यहाँ से वो डाउन स्ट्रीम में आना स्टार्ट करेगी, तो इसकी स्पीड होगी x plus Y और स्ट्रीम की स्पीड तो y ही रहेगी। तो यहाँ पर स्ट्रीम की स्पीड y से, y की स्पीड से ये हैट स्टार्टिंग पॉइंट की तरफ आ रही है। मारिया उस हैट को प्राप्त करने के लिए किस स्पीड से आ रही है, x plus Y की स्पीड से, और इनके बीच में डिस्टेंस था 15x, तो जब मिलेगी वो हैट तो इनके बीच में डिस्टेंस कितना होना चाहिए, जीरो। और ये जो डिस्टेंस कम किया जाता है किस स्पीड से कम किया जाता है, रिलेटिव स्पीड से, और रिलेटिव स्पीड क्या होती है, सेम डायरेक्शन, सेम डायरेक्शन है, और जब सेम डायरेक्शन है तो रिलेटिव स्पीड होगा दोनों स्पीड का डिफरेंस, तो x plus y minus y और ये plus y minus y cancel, कितना हुआ स्पीड x, यानी कितने समय बाद उसे मिलेगी, हम टाइम मिनट में यूज करें तो ये टाइम किसमें आएगा, 15 मिनट बाद। 15 मिनट के बाद मारिया को उसकी हैट मिली, और वो कहाँ पर मिली, तो बताया गया कि वो मिली है कहाँ, स्टार्टिंग पॉइंट पर, स्टार्टिंग पॉइंट पर वो हैट उसको मिली है। तो अब आपसे बोला जा रहा है कि स्ट्रीम का स्पीड कितना है, अब आप बताइए, यहाँ पर आपको पता चल गया कि जहाँ पर हैट उड़ी थी वहाँ से स्टार्टिंग पॉइंट का डिस्टेंस कितना दिया गया है, एग्जैक्टली 4 किलोमीटर, 4 किलोमीटर। अगर ये 4 किलोमीटर डिस्टेंस है, जहाँ पर हैट उड़ी थी वो स्टार्टिंग पॉइंट से 4 किलोमीटर की दूरी पर था, तो आप बताइए कि हैट की स्पीड जो होगी वो वही होगी जो कि स्ट्रीम की स्पीड होगी। हैट की स्पीड वही होगी जो कि स्ट्रीम की स्पीड होगी, क्योंकि वो हैट पानी में गिरी है तो पानी की जो गति है ना उसी गति से वो बह के स्टार्टिंग पॉइंट पर जा रही है। तो वो हैट कहाँ से कहाँ तक गई है, कितने किलोमीटर डिस्टेंस कवर किया है, जहाँ पर गिरी है वो स्टार्टिंग पॉइंट से 4 किलोमीटर था और स्टार्टिंग पॉइंट पर जाके उसे प्राप्त हुई है, यानी वो हैट कुल कितना डिस्टेंस कवर किया है, 4 किलोमीटर। उस हैट ने टोटल 4 किलोमीटर डिस्टेंस कवर किया है और कितने समय में कवर किया है, तो आप बताइए जब गिरी थी उसके 15 मिनट बाद रियलाइज हुआ, और जब रियलाइज हुआ उसके कितने समय बाद वो हैट मिली है, तो जब रियलाइज हुआ तो हैट यहाँ पर थी, मारिया यहाँ पर थी, और ये हैट जब मिला, मतलब वो जब स्टार्टिंग पॉइंट पर पहुँची है तब तक कितने मिनट बाद, 15 मिनट बाद। तो आप कह सकते हैं हैट ने टोटल कितना टाइम लिया इस 4 किलोमीटर डिस्टेंस को कवर करने के लिए, तो 15 मिनट और 15 मिनट यानी टोटल कितना हुआ 30 मिनट, और 30 मिनट में 4 किलोमीटर, तो स्पीड कितना होगी, speed is equal to hat की स्पीड, हैट की स्पीड क्या होगी कि उसने 30 मिनट में 4 किलोमीटर कवर किया है, तो डिस्टेंस 4 किलोमीटर, किलोमीटर में है तो टाइम आवर्स में होना चाहिए, 30 मिनट है, मिनट को आवर्स में कन्वर्ट करेंगे डिवाइडेड बाई 60 जो कि ऊपर जाएगा, तो हम कह सकते हैं 8 किलोमीटर पर आवर्स ये स्ट्रीम का स्पीड आएगा। क्यों स्ट्रीम का स्पीड क्यों होगा, क्योंकि हैट की जो स्पीड है वो किसका स्पीड है, स्ट्रीम का स्पीड। हैट में कोई स्पीड तो होगी नहीं, हैट में तो जनरेटर या कुछ ऐसा व्यवस्था तो नहीं किया गया कि उस वो भी तैर करके वो अपनी स्पीड से चले, तो हैट जो है कि वो उसी स्पीड से चलेगी जो स्ट्रीम का स्पीड होगा। तो हम कह सकते हैं कि हैट ने 4 किलोमीटर दूरी 30 मिनट में कवर किया, तो हैट की स्पीड 8 किलोमीटर प्रति घंटा, यानी कि स्ट्रीम की स्पीड 8 किलोमीटर प्रति घंटा थी। तो ये पूरी कहानी मैंने आपको बताया, और आपको इस कहानी में क्या मिला कि पहला पॉइंट की यहाँ पर जब वो हैट मिली, जब वो हैट मिली, ऐसी कंडीशन दी गई है उसके, जब वो हैट मिली तो वो कहाँ पर पहुँच चुकी थी, स्टार्टिंग पॉइंट पर। जब वो हैट मिली तो स्टार्टिंग पॉइंट पर पहुँच चुकी थी। इस तरीके की कुछ इंफॉर्मेशन अगर आपको दी जाती है तो क्वेश्चन का आंसर सीधा डायरेक्ट करने का तरीका मैंने शुरू में बता दिया था। डिस्टेंस, जितने डिस्टेंस के बाद वो गिरी थी, मतलब जितने डिस्टेंस पर वो गिरी थी उसको डिवाइड करेंगे, जितने समय बाद रियलाइज हुआ उसके डबल टाइम से, और सीधा सीधा आपका स्ट्रीम का स्पीड आएगा। अगला क्वेश्चन पे चलते हैं, और अगला क्वेश्चन है आपके यहाँ पर। इस क्वेश्चन को सीधा सीधा देख लो क्योंकि ये क्वेश्चन सेम टाइप का है, तो इसको मैं सिर्फ इंग्लिश में पढ़ूँगा, हिंदी में मतलब वही है, सिर्फ वैल्यू बदली हुई है। तो क्वेश्चन का मतलब हिंदी, इंग्लिश में मैं इसलिए पढ़ूँगा ताकि आपको टाइम मिल सके क्वेश्चन को करने का।
इस क्वेश्चन में आपको जो दिया गया इंफॉर्मेशन क्वेश्चन है, Maria was travelling in her boat when the wind blew her hat off and the hat started floating back downstream. The boat continued to travel upstream for 20 more minutes before Maria realized that her hat had fallen off and turned back downstream. She caught up with that as soon as it reached the starting point. Find the speed of river if Maria hat flew off exactly 5 kilometer from where she started. अब इस क्वेश्चन को करते हैं और ये क्वेश्चन में जो पॉइंट दिया गया है सेम कंडीशन है, सेम तरीके का क्वेश्चन है। अगर आप ठीक से समझ पा रहे हैं तो इस क्वेश्चन का आंसर पूरा विधिवत से बनाने की जगह आप अगर किए हुए हैं, जैसे मैंने पहला क्वेश्चन बता दिया, या फिर अगर आप एग्जाम में, एग्जाम हॉल में बैठे हुए हैं, वहां पर एग्जाम आपका चल रहा है, आप दे रहे हैं एग्जाम, क्वेश्चन सॉल्व कर रहे हैं, और अगर आपको पता है कि इस तरीके का क्वेश्चन मैंने पढ़ा है, तो आप इस तरीके के क्वेश्चन के लिए पूरा टाइम फिगर बना के तो बर्बाद करेंगे नहीं। आप तो इस तरीके के क्वेश्चन को करने के लिए आप सीधा कहेंगे कि स्ट्रीम का स्पीड पूछा गया है, तो स्ट्रीम का speed is equal to distance कितने स्टार्टिंग पॉइंट से कितना दूरी पर गिरी थी, 5 किलोमीटर, डिवाइडेड बाई क्या होगा कि जितने समय बाद उसे रियलाइज हुआ था उसके डबल टाइम से डिवाइड करना है, यानी 5 किलोमीटर है ये 20 मिनट बाद, यानी 20 का डबल कितना होगा, तो हम कह सकते हैं 40 मिनट। तो 40 मिनट, क्योंकि मिनट है तो ऊपर इंटू 60 कर देंगे, इसको आवर्स में कन्वर्ट करने के लिए 60 से डिवाइड जो ऊपर जाएगा, तो आप कह सकते हैं thirty upon four seven point five kilometre per hours उस स्ट्रीम का स्पीड रहा होगा। अच्छा, अगर इस क्वेश्चन को करें, जो क्वेश्चन का मतलब है समझते हुए, तो आप इस तरीके से कर सकते हैं कुछ कि मारिया यहां से चली थी, हमने कहा ये स्टार्टिंग पॉइंट है, और इस स्टार्टिंग पॉइंट से वो जब चली थी तो कुछ समय बाद उसकी हैट उड़ गई, और हैट उड़ने के बाद उसे तुरंत पता नहीं चला, हैट उड़ने के 20 मिनट बाद उसे पता चला। तो आफ्टर 20 मिनट उसे पता चला कि उसका हैट उड़ गया है, तो 20 मिनट तक वो अप स्ट्रीम में जाती रही। ये क्वेश्चन में दिया गया है कि कंडीशन के अकॉर्डिंग देख सकते हैं, अप स्ट्रीम की बात की जा रही है, वो अप स्ट्रीम में जा रही है, तभी वो बैक आकर के स्टार्टिंग पॉइंट पर, कौन बैक आकर के स्टार्टिंग पॉइंट पर पहुंचने के बाद मिलती है हैट, और हैट किस स्पीड से चलेगी, पानी की स्पीड से। और पानी अगर आपका स्टार्टिंग यहां से अगर इधर की तरफ नहीं बह रहा होगा तो वो स्टार्टिंग पॉइंट पर कैसे हैट पहुंचेगी, इससे भी पता कर सकते हैं। और शुरू में लिखा भी है आपको थर्ड लाइन में कि किस डायरेक्शन में किधर का जा रही है वो, वो आपको इंफॉर्मेशन वहां से मिल जाएगी। अब हमें पता चल गया, हमने कहा फिर से बोट की स्पीड एक्स, स्ट्रीम की स्पीड मैंने कहा y, ये x kilometre पर मिनट में लिख रहा हूं, मिनट पर मिनट क्यों लिख रहा हूं, ताकि आपका जो टाइम है ना वो मिनट में है तो उसे आवर्स या सेकेंड में ऐसा कुछ कन्वर्ट ना करना पड़े, वो उसे मिनट में ही रहने देंगे। अब यहां पर यह आप कह सकते हैं कि 20 मिनट बाद अगर उसे पता चला कि उसकी हैट उड़ गई है तो 20 मिनट तक वो किस स्पीड से जाएगी, अप स्ट्रीम में जा रही है, तो 20 मिनट तक वो x minus Y की स्पीड से गई 20 मिनट तक। और जब वो 20 मिनट तक x minus Y की स्पीड से डिस्टेंस कवर किया तो कितना डिस्टेंस कवर किया, जहां पर वो हैट उड़ी थी उससे कितना आगे निकल चुकी है, तो x minus y speed into time. और उसी 20 मिनट में जो हैट है वो डाउन स्ट्रीम में पानी के साथ बह रही है, तो पानी की जो स्पीड है उस स्पीड से 20 मिनट तक चली है, और पानी की स्पीड कितना था y, तो हम कहेंगे कितना डिस्टेंस कवर किया, 20 इंटू वाई। अब आप बताइए कि 20 मिनट के बाद जब उसे पता चला तो हैट इतना आगे निकल चुकी है, सॉरी मारिया, मारिया ही तो है ना, मारिया बोट से इतना आगे निकल चुकी है और हैट इतना पीछे आ चुकी है, यानी टोटल डिस्टेंस उनके बीच में कितना था जब उसे पता चला है, मारिया को पता चला है कि उसकी हैट उड़ चुकी है, तो कितना डिस्टेंस उनके बीच में था, तो आप कह सकते हैं कि उनके बीच में जो डिस्टेंस था वो x minus y into twenty plus twenty y, यानी अगर मल्टीप्लाई करें तो ये डिस्टेंस और ये डिस्टेंस जोड़ें तो लिखेंगे twenty x minus twenty y और प्लस ये वाला डिस्टेंस ट्वेंटी वाई, यानी ट्वेंटी वाई कैंसिल, तो कहेंगे कितना डिस्टेंस था ट्वेंटी एक्स। यानी जब मारिया को रियलाइज हुआ कि उसकी हैट उड़ चुकी है तो उस टाइम पर हैट और मारिया जहां पर थी उसके बीच में कितना डिस्टेंस था ट्वेंटी एक्स। अब यह हैट इधर से चलना मतलब चल ही रही है, बह रही है, और हैट जो है वो यहां से बहते बहते जैसे ही स्टार्टिंग पॉइंट पर आती है वैसे ही वो किसको मिलती है, मारिया को मिलती है। और हैट यहां से भी अगर इधर की तरफ जाएगी तो किस स्पीड से जाएगी, y की स्पीड से, यानी पानी की स्पीड से, स्ट्रीम की स्पीड से, जिसकी स्पीड हमने y माना है। और ये मारिया जो है वो यहां से चलेगी और इसकी स्पीड क्या होगी मारिया की, क्योंकि ये अप स्ट्रीम में जा रही थी, अब डाउन स्ट्रीम में आएगी, तो यानी किस स्पीड से आएगी, x plus Y की स्पीड से। कितने समय बाद वो हैट उसको मिलेगी, तो हम टाइम निकालेंगे, और टाइम निकालेंगे तो हम कहेंगे कि डिस्टेंस इनके बीच में कितना था जब इसको रियलाइज हुआ, तो हम कहेंगे कि हैट और मारिया के बीच में जब इसको पता चला तो इस, उस टाइम पर इनके बीच में डिस्टेंस था ट्वेंटी एक्स, और ट्वेंटी एक्स डिस्टेंस था, और जब ये हैट इधर चले तो अब इसी टाइम पर ये इधर की तरफ चली और ये यहां से इधर की तरफ, तो यानी किस स्पीड से ये ट्वेंटी एक्स कवर किया जाएगा, रिलेटिव स्पीड से। और रिलेटिव स्पीड क्या होगी, x minus, ये आपका रिलेटिव स्पीड होगा, सेम डायरेक्शन है x plus Y, और ये जो स्पीड है इन दोनों स्पीड का डिफरेंस, क्योंकि सेम डायरेक्शन है तो इस डिफरेंस आएगा x plus y minus y cancel, यानी कितना x। तो रिलेटिव स्पीड से वो ट्वेंटी एक्स जब मारिया कवर करेगी, मारिया रिलेटिव स्पीड से जब ट्वेंटी एक्स कवर करेगी उसके बाद वो उसे हैट मिल जाएगी। तो कितने समय में कवर करेगी, तो ये आपका रिजल्ट आ गया ट्वेंटी मिनट। कैसे आ गया, तो distance divided by relative speed और आपका टाइम आ गया ट्वेंटी मिनट। यानी मारिया जब यहाँ पर थी तो हैट यहाँ पर थी और इस मारिया को 20 मिनट बाद जब उसको पता चला उसके 20 मिनट बाद हैट मिली है, यानी इसके बाद जो हैट ने कवर किया है वो 20 मिनट तक, और 20 मिनट में वो हैट कहाँ पहुँच गई स्टार्टिंग पॉइंट पर। 20 मिनट इधर चली थी, 20 मिनट इधर चली थी, यानी हैट जो उड़ी थी वो जहाँ से ऊपर उड़ी थी वहाँ से कितने समय बाद वो स्टार्टिंग पॉइंट पर आई, तो 20 20 40 मिनट में, 40 मिनट में आई। और वो कहाँ पर उसकी हैट उड़ी थी, तो क्वेश्चन में बोला गया 5 किलोमीटर दूरी पर स्टार्टिंग पॉइंट से। तो ये कह सकते हैं कि जो हैट है वो 5 किलोमीटर की दूरी कितने समय में कवर करती है, तो हैट 5 किलोमीटर की दूरी 20 मिनट प्लस 20 मिनट 40 मिनट में कवर करती है। तो स्पीड कितना आ जाएगा स्ट्रीम का, हैट का स्पीड मतलब स्ट्रीम का स्पीड, तो 5 किलोमीटर डिस्टेंस कवर किया गया हैट द्वारा, किस स्पीड से, स्ट्रीम की स्पीड से, कितना टाइम में, 20 प्लस 20 40 मिनट है, आवर्स में कन्वर्ट किया, तो ये आपका कैंसिल कितना आ रहा है 7.5 किलोमीटर पर आवर्स। ये आपका आंसर हो गया कि 7.5 किलोमीटर पर आवर्स स्ट्रीम का स्पीड रहा होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं, एक और क्वेश्चन करेंगे हम ताकि आपको जो प्रॉब्लम थोड़ा बहुत हो वो एकदम क्लियर हो जाए। ये क्वेश्चन है, सिर्फ इंग्लिश में पढ़ने की जरूरत है, हिंदी में सब मीनिंग वही है, समझने की जरूरत है कि हिंदी में क्या है, वो समझ गए तो आपका आंसर निकल आएगा। Maria was travelling in her boat when the wind blew her hat off and the hat started floating back downstream. The boat continued to travel upstream for 12 more minutes before Maria realized that her hat had fallen off or and turned back downstream. She caught up with that as soon as it reached the starting point. Find the speed of river if Maria's hat flew off exactly 3 kilometer from where she started. अच्छा, अगर इस क्वेश्चन का आंसर डायरेक्टली करना हो, क्योंकि हमें पता चल गया कि उसी तरीके का क्वेश्चन है, तो हम तो बिना इन सब फिगर को बनाए समझे सीधा सीधा हमने कहा कि हमने तो एक शॉर्टकट तैयार कर लिया, सीधा आंसर निकाल लिया। लेकिन समझना जरूरी है क्वेश्चन को किस तरीके से वो शॉर्टकट तैयार हुआ है। अगर वो नहीं पता है तो क्वेश्चन थोड़ा भी घुमाया जाएगा। मैं बार-बार कहता हूं कि थोड़ा क्वेश्चन घुमा दिया गया तो सारे शॉर्टकट खत्म हो जाते हैं वहीं पर, चाहे कितना भी शॉर्टकट तैयार कर लो। Time is equal to, sorry, speed is equal to, stream का स्पीड is equal to, आप डायरेक्टली आंसर कैसे निकाल सकते हैं, स्ट्रीम का स्पीड, डिस्टेंस कितना है 3 किलोमीटर डिवाइडेड बाय डिस्टेंस है 3 किलोमीटर डिवाइडेड बाय जो टाइम जितने समय बाद उसे रियलाइज हुआ उसके डबल टाइम से डिवाइड करना है, यानी 12 मिनट बाद उसे रियलाइज हुआ तो 24 मिनट, किलोमीटर है तो इसको आवर्स में कन्वर्ट करेंगे ताकि किलोमीटर पर आवर्स में स्पीड आए। 24 डिवाइडेड बाई 60 जो कि ऊपर जाएगा, 12 5 एंड 12 2, यानी हम कह सकते हैं 7.5 किलोमीटर पर आवर्स स्ट्रीम का स्पीड आ गया। तो ये आपका सीधा सीधा आंसर आ गया कि स्ट्रीम का स्पीड कितना होगा, तो हम कह सकते हैं twelve seven point five kilometre per hours. अच्छा, अगर मैं इसको उसी तरीके से करूँ तो मैं पूरा टाइम नहीं वेस्ट करूँगा, थोड़ा स्पीड में बता दूँगा कि जहाँ पर स्टार्टिंग पॉइंट पर वो चलना प्रारंभ करती है उससे कुछ दूरी पर हैट उड़ती है, और हैट जब उड़ी तो वो कितने समय बाद उसे पता चला, 12 मिनट बाद। तो 12 मिनट तक वो अप स्ट्रीम में जा रही है, 12 मिनट तक किस स्पीड से जाएगी अप स्ट्रीम में, बोट का स्पीड एक्स है, स्ट्रीम का स्पीड वाई है, तो किस स्पीड से जाएगी, स्ट्रीम का स्पीड वाई है, बोट का स्पीड एक्स है, और वो अप स्ट्रीम में जा रही है तो किस स्पीड से जाएगी, 12 इन एक्स माइनस वाई की स्पीड से जाएगी। 12 मिनट में कितना डिस्टेंस कवर करेगी, तो 12 into x minus y speed into time. और उसी 12 मिनट में जो हैट है वो पानी के साथ बहेगी स्टार्टिंग पॉइंट की तरफ, तो कितना डिस्टेंस कवर करेगी, 12 इंटू किस स्पीड से, वाई की स्पीड से। थोड़ी स्पीड ज्यादा है क्योंकि तीसरा क्वेश्चन है और सेम पैटर्न का है, तो इसको फिर से वही स्लो मोशन में पढ़ने की जरूरत नहीं है। अच्छा, जब इसको पता चला उस टाइम पर हैट और मारिया के बीच में डिस्टेंस कितना था, तो ये दोनों जोड़ दीजिए 12y और ये हो गया 12x minus twelve Y, तो आपका कैंसिल होकर के कितना रिजल्ट दिया, तो आप कैलकुलेट करके देखना 12x minus twelve y plus twelve y, तो 12y cancel हो जाएगा 12x। इसके बाद का जो डिस्टेंस है, मारिया को जब पता चला उसके बाद का डिस्टेंस है, ये इधर से आगे की तरफ बढ़ी है और मारिया यहाँ से बढ़ी है, और ये कितने समय बाद मिली है, तो इनके बीच का डिस्टेंस था कितने समय बाद मिली, तो टाइम is equal to बीच का डिस्टेंस कितना है 12x, और किस स्पीड से कवर करेंगे, रिलेटिव स्पीड से। रिलेटिव स्पीड क्या आएगा, x plus Y, यहाँ से मारिया चल रही है x plus Y क्योंकि इधर जा रही थी अप स्ट्रीम में, x minus Y इधर की तरफ आएगी x plus Y, और ये किस स्पीड से, पानी की स्पीड से, y की स्पीड से, यानी रिलेटिव स्पीड क्या होगी, इन दोनों का डिफरेंस जो कि आपने निकाला था, y cancel हो गया x की स्पीड से, यानी कितने समय बाद पता चला उससे, मतलब कितने समय बाद वो, जब वो पता चला उसके कितने समय बाद हैट उसे मिली है, 12 मिनट बाद। 12 मिनट बाद, और बोला गया तब तक स्टार्टिंग पॉइंट पर पहुँच चुकी है, यानी 12 मिनट में हैट ने यहाँ से डिस्टेंस कवर करके स्टार्टिंग पॉइंट पर पहुँच गई, यानी हैट ने जहाँ पर गिरी थी वहाँ से स्टार्टिंग पॉइंट तक पहुँचने में कितना टाइम लिया, तो 12 मिनट ये और 12 मिनट ये, यानी कितने मिनट लिया, 24 मिनट। और कितना डिस्टेंस पर स्टार्टिंग पॉइंट से वो हैट गिरी थी, 3 किलोमीटर, यानी 3 किलोमीटर डिस्टेंस पर गिरी थी हैट स्टार्टिंग पॉइंट से। तो ये जो 3 किलोमीटर डिस्टेंस है वो हैट ने कितने समय में कवर किया है, 12 मिनट प्लस 12 मिनट 24 मिनट, और हैट ने कवर किया यानी स्ट्रीम की स्पीड से कवर किया है, क्योंकि जो स्ट्रीम की स्पीड होगी वही हैट की स्पीड होगी। तो स्ट्रीम की स्पीड is equal to आप लिख सकते हैं डिस्टेंस कितना कवर किया गया 3, और किस कितने टाइम में, तो 12 12 24 मिनट को आवर्स में कन्वर्ट करेंगे तो डिवाइड करेंगे 60 ऊपर जाएगा, तो ये आपका आ जाएगा 7.5 किलोमीटर पर आवर। ये आपका आंसर हो गया। अच्छा, अगर हम इस क्वेश्चन के बाद अगले क्वेश्चन की बात करते हैं, आज की क्लास का एक और क्वेश्चन करते हैं लास्ट, थोड़ा सा स्पीड मैंने बढ़ा दी थी इस क्वेश्चन के लिए क्योंकि सेम पैटर्न का क्वेश्चन था। अगर इस क्वेश्चन को देखें तो क्वेश्चन क्या है, Two boats start at the same instant to cross a river W meter wide. The faster boat reaches the other bank and return back immediately. What are the distance traveled by them when they meet? Where the speed of these boats are V1 and V2. अच्छा, अगर ये क्वेश्चन अगर आप देखें जो आपको दिया गया है, तो बोला क्या गया है हिंदी में, इसको फिगर के थ्रू समझा देता हूं। फिगर के थ्रू कुछ इस तरीके से इस क्वेश्चन को समझा देता हूं कि ऐसा क्वेश्चन हम लोगों ने किया है, वीडियो जो होगी 9 10 11 इसके नियर अबाउट ऐसा क्वेश्चन किया था, बट ये BOAT AND STREAM पर बेस्ड है, वो थोड़ा सा आ, रनिंग रेस पर बेस्ड था क्वेश्चन। कोई ए से बी गया, फिर बी से ए आया, फिर ए से बी गया, फिर बी से ए आया, ऐसा क्वेश्चन था। तो इसमें बोला गया है two boats start at the same time. अच्छा, ये बोला गया है कि एक नदी है, उसकी जो चौड़ाई है ना वो डब्ल्यू मीटर है, नदी की चौड़ाई डब्ल्यू मीटर है। और इसके बाद बोला गया the faster boat reaches the other bank and return back immediately, what are the distance travel by them when they meet, where the speed of these boats are V1 and V2। अच्छा, दो बोट हैं, दोनों बोट एक ही समय पर नदी को क्रॉस करने के लिए चलना प्रारंभ करती हैं। दो बोट हैं, एक ही समय पर नदी को पार करने के लिए चलना प्रारंभ करती हैं। एक की स्पीड जो दी गई है वो V1 kilometre पर आवर्स और दूसरी की स्पीड दी गई है V2 kilometre per hours. Kilometre per hours भी नहीं दिया है, सीधा सीधा V1 and V2 दिया है, तो चलो हम V1 और V2 ही रहने देते हैं। अच्छा, अगर V1 metre पर सेकेंड मान लेते हैं कि V1 metre per second and V2 metre per second जो भी है, V1 and V2 की स्पीड से ये दोनों चलना प्रारंभ करती हैं, नदी के उस पार जाती हैं, उनको क्रॉस करना है, तो जिसकी स्पीड ज्यादा है, जिसकी स्पीड ज्यादा है वो यहां से यहां जाने के बाद फिर रिटर्न होती है और वे रास्ते में मिलती हैं। तो जिसकी स्पीड ज्यादा है वो यहां से वहां तक जाती है, फिर वहां से जब रिटर्न होकर के आती है तो ये जो स्लो मोशन वाली थी वो जा रही थी, मिलेंगी तो तभी ना। तो आप बताइए कि जैसे हमने कहा कि V1 की स्पीड ज्यादा है, इसमें दिया है क्या कि किसकी स्पीड जाता है ज्यादा है, नहीं दिया है। तो बस इतना बोला गया है कि जो जिसकी स्पीड ज्यादा है वो जाती है दूसरे नदी के किनारे पर, वहां से तुरंत वापस रिटर्न होती है। तो अगर V1 की स्पीड ज्यादा है तो ये गई यहां पर और पहुंचने के बाद वो तुरंत रिटर्न हुई और आ रही थी, तो जिसकी स्पीड ज्यादा होगी वो पहले पहुंच जाएगी, और बोला गया है कि उसकी स्पीड ज्यादा है वो पहुंचने के बाद रिटर्न होकर के आती है, तो कहीं ना कहीं स्लोअर वाली जो जा रही होगी बोट वो अभी पहुंची नहीं होगी, तब तक वो रिटर्न होकर के आ रही होगी और वो रास्ते में दोनों मिलेंगे। तो बोला गया है कि जब तक वो मिलती, जब वो मिली तब तक उनके द्वारा जो डिस्टेंस कवर किया गया वो कितना कितना कवर किया गया है।
जब वे मिली हैं रास्ते में तो उनके द्वारा जो डिस्टेंस कवर किया गया है वो कितना कितना कवर किया गया है, यानी फास्टर के द्वारा कितना डिस्टेंस कवर किया गया और स्लोअर के द्वारा कितना डिस्टेंस कवर किया गया, ये बोला गया है। और इस तरीके का क्वेश्चन कर चुके हैं आप। सबसे पहला पॉइंट तो ये देखिए कि जब ये मिलेंगी तो दोनों मिल करके कितना डिस्टेंस कवर करेंगी, तो दोनों मिल करके डिस्टेंस कितना कवर करेंगी। ये वाली जो जा रही है कितना गई, डब्ल्यू मीटर, यहां से यहां गई डब्ल्यू मीटर, और उसके बाद ये इधर से ये आई है और ये अभी जा रही है, मतलब ये वाला पार्ट भी कितना हो गया डब्ल्यू मीटर, ये डब्ल्यू मीटर और ये वाला पार्ट मिला के डब्ल्यू मीटर, यानी टोटल कितना डिस्टेंस कवर किया गया, तो टोटल डिस्टेंस हुआ जो कि उनके द्वारा कवर किया गया वो two W metre. Total distance उन दोनों ने मिलकर के कितना कवर किया है मिलने तक, two W metre, two W metre cover किया है। और किस स्पीड से कवर किया है, तो हमें पता है कि हर जो भी हर एक यूनिट टाइम में, अगर आपका मीटर है तो मैंने टाइम स्पीड मीटर पर सेकेंड माना, तो हर एक यूनिट टाइम में ये v1 चलेगी और ये v2 चलेगी, और ये एक घंटे में ये v1 चलेगी, एक घंटे में ये v2 चलेगी, तो एक घंटे में दोनों ने मिलकर के कितना डिस्टेंस कवर किया, v1 v2। मैं बस इतना बताना चाहता हूं कि जब ये मिली है तो ये साथ में चली थी, जब ये मिली है तो कुल कितना डिस्टेंस कवर किया है, 2W, और 2W cover किया तो ये भी कवर कर रही है, ये भी कवर कर रही है, हर एक यूनिट टाइम में ये V1 cover करेगी, उतने ही समय में ये कितना कवर करेगी V2, तो उस पर्टिकुलर यूनिट टाइम में दोनों मिलकर कितना कवर करेंगी, V1 plus V2। अब V1 plus V2 अगर करेंगी तो इसका मतलब ये आपका रिलेटिव स्पीड आ गया, इस स्पीड से दोनों मिलकर के डिस्टेंस कवर कर रही हैं, और इस स्पीड से दोनों ने मिलकर कितना डिस्टेंस कवर किया 2W, तो बताइए कितने समय में कवर किया होगा, तो हम निकाल सकते हैं time is equal to distance 2W divided by कितना स्पीड V1 plus V2। इस स्पीड से इतना डिस्टेंस कवर किया तो कितने समय बाद वे मिली ये आपको पता चल गया 2W upon V1 plus V2। अच्छा, अगर इतने समय बाद मिली हैं तो जो फास्टर होगी, जो स्लोअर होगी और जो फास्टर होगी उनके द्वारा जो डिस्टेंस कवर किया गया, जैसे इसमें से एक के द्वारा जो डिस्टेंस कवर किया जाएगा जिसकी स्पीड ज्यादा है, हमने कहा v1 की ज्यादा स्पीड ज्यादा है, तो हम कह सकते हैं कि फास्टर वाले की जो फास्टर वाले ने जो डिस्टेंस कवर किया वो कितना कवर किया, वो आपका आ जाएगा स्पीड, किस स्पीड से चल रही थी v1, और कितने समय के बाद मिली है 2W upon V1 plus V2, यानी डिस्टेंस कितना कवर किया तो आपका टाइम इंटू स्पीड, और टाइम है 2W upon V1 plus V2 into आप लिख सकते हैं V1, यानी time into speed is equal to इसके द्वारा डिस्टेंस कवर किया गया मिलने तक वो आ गया, और इसने कितना डिस्टेंस कवर किया, स्लोअर ने कितना डिस्टेंस कवर किया, तो ये आप कह सकते हैं कि उसने डिस्टेंस कवर किया time into speed, time into speed, यानी 2W upon V1 plus V2 into कितना V2, ये दोनों के द्वारा जो डिस्टेंस कवर किया गया मिलने तक, वो आपका आंसर आ गया। तो आज की क्लास में जो उन्होंने डिस्कस किया वो रिलेटिव स्पीड पर बेस्ड क्वेश्चन थे, किस तरीके के क्वेश्चन को कैसे सॉल्व करना है ये उन्होंने सीखा। तो आज की क्लास यही समाप्त करते हैं, मिलते हैं अगली क्लास में, तब तक के लिए नमस्कार।